यह question है, the area of a trapezium is 248 square meter, its height is 8 meter, if one of the parallel side is smaller than the other by 4 meter, find the two parallel sides, तो यह trapezium है, इसमें एक side हमारे पास expose कर लेते हैं, तो दूसरी side जो हो, वो x-4 हो जाएगी, यह मारे पर दो side है, उसने कहा है कि एक side जो दूसरी से 4 cm smaller है, आप ऐसे भी कर सकते हो, एक side x लेते हो, तो दूसरी को x plus 4 भी ले सकते हो, यह आपकी मर्जी है, जैसे मर्जी है आप कर लें, solution answer जो हो, वो सेम आएगा, तो इनके बीच की जो height है, जो height है वो है 8 meter, यह जो parallel side की बीच में, तो जो हमारे पास area इसका formula होता है, half into sum of parallel side, sum of parallel side होगी x plus, x minus 4 into height, height होगी 8 meter equals to 248, 2 से 4, height cut गया 4 पे, तो मेरे पास आया यह, 2x minus 4 into 4 मैं पहले लिख लें, तो equals to 248, अब इसकी calculation आपके अपनी तरह से कर सकते हैं, मैं पहले इस 4 को हटा दूँगा, तो वो 4 divide करेगा, तो मैं divide करूँगा, तो मेरे पास हो जाएगा 62, 2x मेरे पास आ गया, 62 plus 4, तो 2x equals to 66, तो x मेरे पास आया 33, means एक साइड जो अब वो 33 होगी, और जो दूसरी साइड मेरे पास आई x minus 4, x minus 4 होगी, 33 minus 4 equals to 29, तो एक साइड होगी 29 meter, और एक साइड होगी 33 meter, अगर दोनों का difference आप देखो, तो 4 meter का difference है, तो यह सकांसर है, thank you.